अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा, आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy. सो बच्चों, क्या होता है जब लकड़ी जलती है? क्या वो लकड़ी बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है इस यूनिवर्स से? तो ऐसा नहीं है, बल्कि वो एक्चुअली एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट होती है। जब लकड़ी जलती है तो बेसिकली बहुत कॉमन सी जो दो एग्जांपल्स आप देख सकते हैं वो ये है कि वो लाइट और हीट में कन्वर्ट होती है। इसी तरीके से जब लाइट मिलती है प्लांट्स को तो एक्चुअली वो उस लाइट को अपने लिए फूड में कन्वर्ट करते हैं, यानी कि फिर दोबारा से एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट हो रही होती है। और प्लांट्स के अलावा अगर हम अपनी बात करें तो हम भी जब कोई खाना खाते हैं तो एक्चुअली वो जो फूड है वो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है और हमें एनर्जी को प्रोवाइड करता है। तो इन तीन मिसालों से थोड़ा बहुत आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि एक्चुअली मैं बात कर रहा हूँ law of conservation of energy की, जिसके मुताबिक हमने पढ़ा है कि एनर्जी को क्रिएट नहीं कर सकते, एनर्जी को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते, लेकिन उसे एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अगर हम बात करते हैं टॉर्च की, तो टॉर्च जो है, जो बैटरीज के अंदर केमिकल एनर्जी होती है वो उसको कन्वर्ट करती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, जो कि एक्चुअली कन्वर्ट हो रही होती है लाइट में और हीट एनर्जी में। तो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है। इसी तरीके से जो टरबाइंस काम करती हैं, बेसिकली हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर्स जो होते हैं वो यहाँ से आने वाले वाटर की पोटेंशियल एनर्जी से टरबाइन को कन्वर्ट करते हैं, टरबाइन में मैकेनिकल एनर्जी आती है और फिर वही एनर्जी कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो फिर से आपने देखा कि एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है। और अगर हम एक और मिसाल जो कि मैंने बिल्कुल वीडियो के शुरू में बताई थी कि जब फ्यूल्स जलती हैं तो एक्चुअली केमिकल एनर्जी कन्वर्ट हो जाती है हीट और लाइट एनर्जी में। तो ये तो एक जनरल हमने एग्जांपल्स दी हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारी एग्जांपल्स हो सकती हैं। अगर आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके इन एग्जांपल्स को पढ़ लो। मेन टॉपिक एक्चुअली हमारा ये नहीं है, बल्कि हमारा टॉपिक ये है कि जब यही law of conservation of energy हम हीट के बारे में बात करते हैं, सिर्फ और सिर्फ हीट को कंसिडर करते हैं, तो इसी लॉ का एक डिफरेंट नेम है, उसे कहते हैं first law of thermodynamics. आज का हमारा lecture first law of thermodynamics को समझने के हवाले से है और फिर First law of thermodynamics को अप्लाई करना है चार मुख्तलिफ प्रोसेसेस के अंदर, मैथमेटिकली, ग्राफिकली और कुछ एग्जाम्पल्स भी डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं First law of thermodynamics की स्टेटमेंट को समझने से कि एक्चुअली ये लॉ कहता क्या है। किसी भी थर्मोडायनेमिक प्रोसेस के अंदर जब हीट, जिसे हम डेल्टा क्यू से शो कर रहे हैं, उसे हम सिस्टम में ऐड करते हैं, तो ये जो एनर्जी है वो अपेयर होती है सबसे पहले इंटरनल एनर्जी के इंक्रीज करने में, डेल्टा यू यानी कि इंटरनल एनर्जी जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, यू होता है, तो उसके इंक्रीज के अंदर कन्वर्ट हो जाती है।
और plus work done by the system में कन्वर्ट हो जाती है। इसका मतलब यह है कि जब भी किसी सिस्टम को हीट प्रोवाइड की जाती है तो वो हीट एक्चुअली दो हिस्सों में कन्वर्ट हो जाती है। पहला क्या होता है कि उस सिस्टम की इंटरनल एनर्जी के अंदर इजाफा होता है और दूसरा सिस्टम जो है वो वर्क डन करता है, यानी कि सिस्टम काम करता है। ठीक है, ये तो हमने एक तरीके से समझा। इसी को मैथमेटिकली ऐसे लिख सकते हैं, जहाँ पर डेल्टा क्यू मैंने आपको बताया व्हाट इज डेल्टा क्यू, यहाँ पे लिखा हुआ है कि हमने सिस्टम को कितनी हीट सप्लाई की है, तो एक्चुअली ये हीट सप्लाइड होती है। डेल्टा यू क्या हो गया, इंटरनल एनर्जी के अंदर इंक्रीज आया, ठीक है, वो हो गया डेल्टा यू, इंटरनल एनर्जी का इंक्रीज होना। और इसी तरीके से जो यहाँ पर डेल्टा डब्ल्यू लिखा हुआ है, बेसिकली ये जाहिर कर रहा है work done by the system को, कि सिस्टम ने कितना काम करा। ठीक है, तो एक तरीके से तो मैंने आपको समझा दिया कि जब भी किसी सिस्टम में एनर्जी हीट की फॉर्म में हम ऐड करते हैं तो एक्चुअली वो दो हिस्सों में कन्वर्ट हो जाती है। एक तो वो सिस्टम का सिस्टम वर्क डन करता है और दूसरा उसकी इंटरनल एनर्जी में इजाफा होता है, यानी कि उसके टेम्परेचर के अंदर इजाफा आता है। अगर इसी चीज़ को दूसरे तरीके से समझें तो इस स्टेटमेंट को थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से भी हम पढ़ सकते हैं, जो कि यह है कि the change in internal energy of the system, जो डेल्टा यू है एक्चुअली, यानी कि अगर आप मालूम करना चाहते हैं किसी सिस्टम के अंदर इंटरनल एनर्जी के अंदर कितना चेंज आया, तो आपने क्या करना है, नेट हीट ट्रांसफ़र देखना है कि कितना हीट जो है वो ट्रांसफ़र किया गया उस सिस्टम को, और फिर उसमें से माइनस कर देना है net work done by the system, minus कर दें कि उस सिस्टम ने कितना वर्क किया। मतलब कि अगर आप जानना चाहते हैं कि इंटरनल एनर्जी के अंदर सिस्टम में कितना डिफरेंस आया, तो आप ये देखेंगे आपने सिस्टम को कितनी हीट दी, उसमें से कितनी उसने काम में कन्वर्ट कर दी, तो जो फ़र्क आएगा बेसिकली वही इंटरनल एनर्जी का इजाफा होगा, जो कि लास्ट लेक्चर के अंदर मैंने डिस्कस किया था, एक्चुअली टेम्परेचर के चेंज होने को रिप्रेजेंट करता है in case of ideal gas system. ठीक है जी, इन्हीं दोनों को अगर एक साथ समझते हैं तो देख लो, जब भी हीट सप्लाई की जाती है तो वो दो हिस्सों में कन्वर्ट हो जाती है, इंटरनल एनर्जी और वर्क डन, यानी कि सिस्टम काम करता है, गैस एक्सपेंड करती है, और दूसरा उसके टेम्परेचर में इजाफा होता है। और अगर इस तरीके से समझना चाहो कि किसी सिस्टम की इंटरनल एनर्जी में कितना इजाफा आया, तो आप कैसे मालूम करेंगे, कितनी हीट सप्लाई करी उसमें से माइनस कर दो कि उस सिस्टम ने कितनी हीट वर्क में कन्वर्ट कर दी, तो जितनी वर्क में कन्वर्ट कर देगा माइनस जो कुछ बचेगा वो सारी की सारी इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। ठीक है, तो ये वही वही जो law of conservation of energy था उसको थोड़े डिफरेंट तरीके के साथ हमने in case of heat discuss करा, जिसे first law of thermodynamics कहते हैं। ठीक है जी, इसी के साथ साथ मैं उसको समझाता हूँ मैथमेटिकली। ये एक सिलेंडर है, ठीक है ना, this is just a cylinder, और इस सिलेंडर के ऊपर हमने एक पिस्टन डाल दिया, एक ढक्कन डाल दिया मैंने इस पिस्टन के ऊपर, ठीक है। और इस सिलेंडर के अंदर हमने एक गैस को फिल कर दिया। अभी मैं समझाना चाह रहा हूँ कि वाकई देखो हीट कैसे दो चीज़ों में कन्वर्ट हो रही है। अब क्या करा हमने, यहाँ पर प्रेशर P मौजूद है, ठीक है, हमने ऊपर जो पिस्टन रखा हुआ है या गैस के अंदर जो प्रेशर है वो P के बराबर हो गया। ये मैंने रख दिया एक हॉट बॉडी पे। हॉट बॉडी एक्चुअली हीट को सप्लाई करने का काम करती है, यानी कि डेल्टा क्यू करती है। फिर क्या होगा, जब हीट यहाँ से निकलेगी तो गैस के मॉलिक्यूल्स के पास जाएगी, ये सारी की सारी हीट निकल के गैस के मॉलिक्यूल्स के पास जाएगी, गैस के मॉलिक्यूल्स पहले से ज़्यादा वाइब्रेट करेंगे। फिलहाल इस पोजीशन पर थे, हीट मिलने की वजह से जो सिस्टम है ये मॉलिक्यूल्स ऊपर की तरफ फोर्स अप्लाई करेंगे और नतीजे में गैस एक्सपेंड हो गई और थोड़ा सा उसका टेम्परेचर भी बढ़ गया। अगर आप नोट करो तो उसके टेम्परेचर के अंदर ही मैंने इजाफा दिखाया है, दोनों तरीकों से आप समझ सकते हो। यहाँ पे आप देखोगे तो गैस का टेम्परेचर भी बढ़ जाएगा और वो आ, सिस्टम फैलेगा भी। तो अगर आप देखो तो सिस्टम फैल गया, कुछ उसने हाइट कवर कर ली है, उसको हम डी का नाम दे सकते हैं या एच का नाम दे सकते हैं। तो दो काम हुए देखो यहाँ पर, एक तो वर्क डन हुआ जो कि एक्चुअली हमें पता है पी डेल्टा वी के बराबर आता है। आपने देखा वॉल्यूम चेंज हुआ, पहले वॉल्यूम डिफरेंट था, बाद में वॉल्यूम डिफरेंट हो गया, तो सिस्टम ने काम तो किया है। और दूसरा सिस्टम के टेम्परेचर में चेंज आया, इसका मतलब इंटरनल एनर्जी में इजाफा हुआ है। तो जब भी हम सिस्टम को हीट प्रोवाइड करते हैं तो बेसिकली दो काम होते हैं, एक तो जो गैस है उसका टेम्परेचर बढ़ता है और दूसरा जो सिस्टम होता है वो वर्क डन करता है। ठीक है जी, अब आ जाओ applications of first law of thermodynamics के, यानी कि इसी लॉ को एक्चुअली अब हम अप्लाई करेंगे चार मुख्तलिफ प्रोसेस के अंदर, और तभी इसको कहते हैं एप्लीकेशन। पहला प्रोसेस होगा Isobaric process, फिर होगा Isochoric process, फिर होगा isothermal process और फिर होगा Adiabatic Process. अब आपने एक बात जहन में बिठा लेनी है कि हर एक प्रोसेस की मीनिंग समझनी है कि उस प्रोसेस में होता क्या है, फिर उसको मैथमेटिकली समझना है कि फर्स्ट लॉ अप्लाई करने के बाद क्या आंसर आता है, और उसके बाद graph को डिस्कस करेंगे। और वैसे एग्जाम्पल्स बुक में डिस्कस नहीं हुई हुई, लेकिन मैं कुछ एग्जाम्पल्स दूंगा, उससे समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। तो पहली एप्लीकेशन अगर समझते हैं Isobaric process की, तो Isobaric process क्या है? ये एक थर्मोडायनेमिकल प्रोसेस है in which the pressure on the system is kept constant. यानी कि अगर किसी भी थर्मोडायनेमिकल प्रोसेस में, यानी कि हीट देने वाले प्रोसेस में, वर्क डन वाले प्रोसेस में अगर हम प्रेशर को कांस्टेंट रखते हैं, प्रेशर is kept constant, तो ऐसे प्रोसेस को कहते हैं Isobaric process. और पता है आप इसको याद भी कर सकते हो, कहीं पर भी आप ये आइसो का वर्ड देखोगे तो एक्चुअली वो रिप्रेजेंट करता है सेम को, और ये जो बार आपको वर्ड लिखा हुआ नजर आ रहा है, actually this is the old name for pressure.
इसका मतलब Isobaric process का मतलब सेम प्रेशर वाला प्रोसेस। समझ आ गई ना बात? तो आप आइसोबैरिक से याद रखो कि Isobaric process का मतलब हो गया सेम प्रेशर वाला प्रोसेस, और पूरी डेफिनेशन ये हो जाएगी एक ऐसा थर्मोडायनेमिकल प्रोसेस जिसमें सिस्टम में के ऊपर रखा हुआ प्रेशर हम नहीं बदलते और बाकी जो है वो वही थर्मोडायनेमिकल प्रोसेस होता है, हीट देते हैं, वर्क डन होता है। तो ऐसे प्रोसेस को Isobaric process कहा जाता है। जैसे मिसाल के तौर पे ये एक सिलेंडर है जिसके ऊपर हम एक पिस्टन रख देंगे, ये आ गया पिस्टन, ठीक है, जो भी इसका प्रेशर है, कुछ ना कुछ तो पिस्टन का प्रेशर होगा, वजन होगा, उसको हम बदलेंगे नहीं, ठीक है। अंदर हमने गैस को फिल कर दिया और सिस्टम को रख दिया एक हॉट बॉडी पे, जिससे वो कुछ अमाउंट ऑफ हीट को एब्जॉर्ब करेगा। मैं मिसाल के तौर पे इसका amount of heat delta Q के बराबर है। फिर क्या होगा, हीट यहाँ से निकलेगी, गैस के मॉलिक्यूल्स के पास जाएगी, गैस के मॉलिक्यूल्स पहले से ज़्यादा वाइब्रेट करेंगे, उनकी एनर्जी बढ़ जाएगी because heat is a form of energy. तो नतीजे में क्या होगा, सिस्टम एक्सपेंड करेगा और उसके गैस के टेम्परेचर में भी डिफरेंस आएगा। अगर ये दोनों स्टेट में आपको एक साथ दिखाऊं तो इस तरीके से देखो, यहाँ पे रखा हुआ प्रेशर भी पी के बराबर था और बाद वाला प्रेशर भी पी के बराबर है, लेकिन आप देखो वॉल्यूम के अंदर फ़र्क आ गया। पहले अगर गैस इतनी थी, अब गैस यहाँ तक पहुँच गई, यानी कि गैस ने कुछ ना कुछ हाइट कवर की है, एक्स्ट्रा हाइट कवर करी है, तो यकीनन इसके वॉल्यूम में फ़र्क आया। अगर इधर का वॉल्यूम we one के बराबर है तो यहाँ का वॉल्यूम we to हो गया बढ़ने के बाद। अच्छा, अब मैं अगर अप्लाई करता हूँ according to first law of thermodynamics, apply कर रहे हैं ना उसको, First law of thermodynamics को, तो वैसे First law of thermodynamics होता है जब भी हीट प्रोवाइड की जाती है किसी सिस्टम को तो दो हिस्सों में कन्वर्ट होती है, एक तो इंटरनल एनर्जी में इजाफा होता है और दूसरा ये कि सिस्टम काम करता है। अब इस केस के अंदर वर्क डन कितना हो रहा है, इन दिस केस इस सिस्टम में अगर वर्क डन की बात की जाए तो एक्चुअली वर्क डन बराबर होता है पी डेल्टा वी के। लास्ट लेक्चर में हम उसको समझ चुके हैं कि कैसे आता है पी डेल्टा वी। अगर इस वैल्यू को इक्वेशन वन में पुट करते हैं, पुटिंग इन इक्वेशन वन, तो क्या रिजल्ट आता है, डेल्टा क्यू बराबर आ जाएगा delta U plus P delta V. और चाहो तो इस पी डेल्टा वी को हमें पता है डेल्टा वी का मतलब क्या होता है, डेल्टा वी का मतलब होता है चेंज इन वॉल्यूम। तो वॉल्यूम में चेंज कैसे हो सकता है, फाइनल माइनस इनिशियल, सही है। तो ये जो इक्वेशन मैंने लिखा है अभी अभी, ये इक्वेशन एक्चुअली Isobaric process में जब हम First law of thermodynamics को अप्लाई करते हैं तो ये कुछ कंडीशन आती है। इसका मतलब Isobaric process के अंदर जब भी आपके सिस्टम को हीट प्रोवाइड करेंगे तो इसका मतलब ये हो गया कि वो हीट दो हिस्सों में कन्वर्ट होगी, एक तो ये कि इंटरनल एनर्जी में इजाफा होगा और दूसरा प्रेशर तो सेम रहता है लेकिन ये कि वॉल्यूम जो है उस सिस्टम का बदल जाएगा। ठीक है, ये हो गया इसका मतलब हमने जब अप्लाई करा तो अब रिजल्ट क्या मिला, मतलब आपसे कोई पूछे बताओ भाई आपने अप्लाई करा First law of thermodynamics को Isobaric process में, तो किस नतीजे पहुँचे? तो नतीजा यह है कि जब भी हीट प्रोवाइड करते हैं आइसोबैरिक वाले प्रोसेस में तो इंटरनल एनर्जी में भी इजाफा होता है, यानी कि सिस्टम का टेम्परेचर भी बढ़ता है और सिस्टम कुछ ना कुछ वर्क डन भी करता है। ठीक है जी, एग्जाम्पल्स देखते हैं। सबसे पहले अगर आप किसी पानी को हीट करते हैं ओपन कंटेनर के अंदर, तो आपको पता है अगर ओपन कंटेनर में आप हीट करोगे, इस तरीके से आपने उसको फिल किया हुआ है वाटर को कहीं पर भी, और यहाँ से आप उसको हीट देना शुरू कर दोगे तो क्या होगा, ऊपर जो प्रेशर है वो एक्चुअली एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ना, जो कि बदल नहीं रहा, जो कि क्या है, कांस्टेंट है। और तभी जब हम हीट देते हैं तो एक तो ये है कि ये पानी का टेम्परेचर बढ़ता है, और दूसरा एक और काम होता है, यहाँ पर वर्क डन होता है, जो वेपर्स होते हैं वो यहाँ से मूव करते हैं ऊपर की तरफ। और अगर आप ढक्कन रख दोगे, जैसे कैटल का ढक्कन अगर आप रख दो, तो बाकायदा आप उस कैट, जो ढक्कन है उसको उड़ते हुए भी देख सकते हो, जो शो कर रहा है कि वर्क डन भी हो रहा है। यानी कि इस केस में दोनों काम होते हैं, वर्क डन भी होता है और जो टेम्परेचर है उसमें भी इजाफा होता है। दूसरी एग्जाम्पल हो सकती है गैस को अगर किसी पिस्टन के अंदर हीट करें, जो कि अभी पिछली एग्जाम्पल मैंने वही बताई है, एक सिलेंडर ऊपर पिस्टन रखा हुआ है, गैस को हीट अप करा और प्रेशर जो ऊपर रखा हुआ था उसको नहीं बदला, ना बढ़ाया ना कम करा, तो इसे बोलेंगे Isobaric process. और तीसरा प्रोसेस हो सकता है कूलिंग करना। भाई यहाँ पर आप हीट दे रहे थे, अगर आप हीट एब्जॉर्ब कर लोगे तब भी यही काम होगा, यानी कि सिस्टम थोड़ा सा कंप्रेस होगा। और दूसरी बात ये, यहाँ पे एक्सपेंड हो रहा था ना हीट देने पे, तो इसका मतलब हीट लेने पे थोड़ा सा कंप्रेस होगा सिस्टम, यानी कि वर्क डन होगा, और टेम्परेचर में कमी आएगी, यानी कि इंटरनल एनर्जी में डिफरेंस आएगा। याद रखिए हम ये कह रहे हैं कि इंटरनल एनर्जी में चेंज आता है, अब वो बढ़ के भी आ सकता है और कम होके भी आ सकता है, ठीक है ना। तो ये मिसालें हैं, जहन में रखना, ईजी हो जाता है थोड़ा समझना ना। graph देखो कैसा बनेगा Isobaric process का। यहाँ पर प्रेशर है, यहाँ पे वॉल्यूम है, एक्स एक्सिस में वॉल्यूम, वाई एक्सिस के अंदर प्रेशर। और अहम बात यह है कि जब प्रोसेस शुरू हुआ था तो वॉल्यूम कम था तो मैंने we one बोल दिया, फिर जब प्रोसेस आगे गया तो वॉल्यूम बढ़ गया, we to हो गया। लेकिन इस दौरान आपने एक बात नोट करी कि जो प्रेशर था उसको मैंने चेंज होने नहीं दिया था, थ्रू आउट प्रेशर सेम रहा था। तो अगर मिसाल के तौर पे ये क्वेश्चन एमसीक्यूज के अंदर आता है तो इस तरीके से क्वेश्चन लिखा होता है, the graph of Isobaric process is, तो उसका जवाब क्या होगा? एक्चुअली वो जो graph होता है वो एक स्ट्रेट लाइन होता है, और वो किसके पैरेलल है? Straight line parallel to X axis. तो ये बात जहन में रखनी है, एमसीक्यूज में काम में आ सकती है कि the graph of isobaric process is, तो आप बोलेंगे straight line parallel to X axis, क्योंकि प्रेशर तो बदला ही नहीं, अगर प्रेशर बदलता तो लाइन ऊपर जाती ना, तो वाई एक्सिस में कुछ भी फासला तय नहीं हुआ तो एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन नजर आएगी, ठीक है ना।
ओके, सेकंड एक एप्लीकेशन थी Isochoric Process की। Isochoric Process, अब पहले मैं नाम से बता दूं फिर डेफिनेशन देख लेना। आइसो का मतलब मैंने आपको बताया था सेम, और ये जो कोर लिखा हुआ है ना, इस कोर को कहते हैं वॉल्यूम। कोर और वॉल्यूम एक ही मीनिंग होता है। तो आइसोकोरिक का क्या मतलब हो गया? आइसोकोरिक का मतलब हो गया सेम वॉल्यूम वाला प्रोसेस। तो इससे आप डेफिनेशन ही बना सकते हो। ऐसा थर्मोडायनेमिकल प्रोसेस जिसमें सिस्टम का वॉल्यूम कांस्टेंट रखा जाता है, कुछ भी करके वॉल्यूम को बदलने नहीं देते, तो ऐसे प्रोसेस को Isochoric Process कहा जाता है। The thermodynamical process in which the volume of the system is kept constant, वो Isochoric Process कहलाएगा। यानी कि हीट देंगे लेकिन कुछ ऐसा करेंगे कि वॉल्यूम ना बदले। मिसाल के तौर पे फिर वही बात आ गई, ये आ गया एक सिलेंडर, इस सिलेंडर के अंदर गैस को फिल करना है, ऊपर हमने एक पिस्टन रखा और गैस को फिल कर दिया, ठीक है। और हीट देंगे क्योंकि थर्मोडायनेमिकल प्रोसेस है, तो हॉट बॉडी के ऊपर रख दिया। हॉट बॉडी पे रखने के बाद हीट देंगे, लेकिन ध्यान ये रखेंगे कि ऊपर हमने कुछ एक्स्ट्रा प्रेशर रख दिया। पहले जो प्रेशर था वो प्रेशर कुछ कम था और अभी हमने प्रेशर को बढ़ा दिया। हॉट बॉडी ने हीट को एब्जॉर्ब करा, लेकिन आप देखें कि वो एक्सपेंड नहीं हुई। अगर हीट एब्जॉर्ब भी हो जाएगी तो सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर में फ़र्क आएगा, ठीक है। अगर दोनों स्टेट्स देख लोगे तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगी बात। ये देखो, यहाँ पे प्रेशर मिसाल के तौर पे हमने P1 रखा हुआ था जो सिर्फ इस पिस्टन का था, फिर कुछ एक्स्ट्रा रख दिया तो दोनों का मिला के जो प्रेशर बन गया, लेट से अब उसको नाम दे देते हैं P2 का, दोनों को मिला के P2 pressure बन गया। पहले वॉल्यूम मिसाल के तौर पे जितना था बाद में वॉल्यूम उतना रहा, यानी कि इसमें वॉल्यूम में फ़र्क नहीं आता, वॉल्यूम सेम रहता है, कांस्टेंट रहता है। हम ये कह सकते हैं कि वॉल्यूम में आने वाला चेंज ज़ीरो होता है और प्रेशर अलबत्ता बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो अब इसको मैथमेटिकली अप्लाई करना है। According to first law of thermodynamics, अगर First law of thermodynamics को अप्लाई करें तो हमें पता है First law of thermodynamics के मुताबिक जब भी हीट प्रोवाइड करते हैं तो वो दो हिस्सों में कन्वर्ट होती है। एक तो सिस्टम काम करता है और दूसरा सिस्टम की इंटरनल एनर्जी में इजाफा होता है। बट यहाँ पर क्या है, इन this case, इस केस के अंदर क्या हुआ आपको पता है ना, वर्क डन किसके बराबर होता है? वर्क डन बराबर होता है पी डेल्टा वी के, क्योंकि डेल्टा वी इस केस में जीरो के बराबर है। कैसे भाई? क्योंकि हम बार बार कह रहे हैं कि वॉल्यूम कांस्टेंट है, वॉल्यूम को तो हमने चेंज होने दिया ही नहीं, तो जब वॉल्यूम चेंज नहीं हुआ तो डेल्टा वी जीरो के बराबर है, और अगर डेल्टा वी जीरो के बराबर है तो इसका मतलब वर्क डन भी एक्चुअली किसके बराबर आ जाएगा, जीरो के। भाई जब डेल्टा वी जीरो है तो प्रेशर चाहे जितना भी रख दो, जीरो मल्टीप्लाई होगा पी से जीरो कर देगा तो it means work done zero हो गया। तो क्या बनेगी फिर हमारी इक्वेशन टू? अगर इक्वेशन टू में वैल्यूज पुट करें डेल्टा क्यू बराबर आ जाएगा, वर्क डन की जगह पे जीरो आ गया, ये आ गया डेल्टा यू। ठीक है, तो क्या सीखा आपने जब First law of thermodynamics को अप्लाई करा Isochoric process में? क्या आपके जहन में आना चाहिए कि जब भी Isochoric process होता है तो जितनी भी हम हीट सप्लाई करते हैं सिस्टम को, वो सारी की सारी इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, क्योंकि Isochoric process में वर्क तो होता नहीं है, तो सारी की सारी हीट इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। आइसोबैरिक में दोनों में कन्वर्ट हो रही थी, वॉल्यूम में भी चेंज आ रहा था, इंटरनल एनर्जी में भी चेंज आ रहा था, बट आइसोकोरिक में जितनी भी आप हीट देते हैं वो सारी की सारी इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। एग्जाम्पल के अंदर आप देख सकते हैं, जब भी पानी को आप हीट करेंगे किसी सील्ड ग्लास के अंदर, तो सील्ड ग्लास के अंदर अगर आप करेंगे तो सारी की सारी हीट कन्वर्ट हो जाएगी इंटरनल एनर्जी में, क्योंकि सील्ड ग्लास है तो एनर्जी को बाहर निकलने का जो वर्क डन है वो करने का मौका ही नहीं मिलेगा गैस को। तो इसका मतलब जो हीटिंग करते हैं आप टाइल्ड सील्ड ग्लास के अंदर, वो Isochoric process है। प्रेशर कुकर इसी उसूल पे काम करता है भाई, आप खुद देखें ना, प्रेशर कुकर कुकर के अंदर खाना क्यों बन जाता है? क्योंकि एक नॉर्मल बर्तन के अंदर मैंने समझाया कि जब भी आप हीट करते हैं तो थोड़ा बहुत इंटरनल एनर्जी में चेंज आता है और कुछ वर्क डन में यूज़ हो जाती है। लेकिन अगर प्रेशर कुकर है जहाँ से ऊपर मैंने इसको टाइटली पैक किया हुआ है, तो फिर क्या होता है, प्रेशर लगातार ऊपर से बढ़ता चला जाता है। वो सीटी वगैरह जब हमने रखी होती है ना, वजन रखा होता है इसके ऊपर, प्रेशर लगातार बढ़ता चला जाता है। लेकिन नतीजे में क्या होता है, जितनी भी आप हीट देते हैं वो सारी की सारी जो भी चीज़ आप पका रहे हो उसको गलाने में इस्तेमाल हो जाती है। अगर आप गोश्त पका रहे हो, दाल गला रहे हो, तो दाल गलाने में इस्तेमाल हो जाती है। तो प्रेशर कुकर में खाना इसी वजह से जल्दी बन जाता है, गैस कम खर्च होती है, क्योंकि उसमें एनर्जी वर्क डन में ज़ाया नहीं होती, बल्कि सारी की सारी खाने को पकाने में इस्तेमाल हो जाती है। और बाकी गाड़ियों के अंदर जो हीटिंग और कूलिंग सिस्टम होता है उसमें भी वॉल्यूम को नहीं बदला जाता और हीटिंग की जाती है, कूलिंग की जाती है। सो वो भी एक केस है Isochoric process का। ठीक है, अब आप देखो, मैंने आपको डेफिनेशन बता दी, मैंने आपको मैथमेटिकली बता दिया, मैंने आपको एग्जाम्पल्स बता दी। अब आखिरी चीज़ बचती है graph. हर एक प्रोसेस में ना ये बात तो आपने याद रखनी है कि ये सब कुछ मुझे पता होना चाहिए। अच्छा जी, अब आप देखें क्या चीज़ नहीं बदल रही थी। शुरुआत में जितना वॉल्यूम था आखिर तक वॉल्यूम उतना ही रहा, यानी वॉल्यूम में तो कोई फ़र्क नहीं आया। यहाँ पे हमने वॉल्यूम बना रहे हैं, यहाँ पे प्रेशर बना रहे हैं, वॉल्यूम में तो चेंज नहीं आया, लेकिन पहले प्रेशर कम था, बाद में प्रेशर बढ़ गया। तो अगर आप मिलाएंगे तो एक स्ट्रेट लाइन बनेगी, वॉल्यूम में तो कोई फ़र्क आया नहीं। इसका मतलब इसका रिजल्ट क्या बनेगा? इसका रिजल्ट ये होगा कि इसका graph भी होता है एक स्ट्रेट लाइन, और वो किसके पैरेलल होती है? Parallel to Y axis. Isobaric का जो graph था वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस था, और आइसोकोरिक का जो graph है वो पैरेलल टू वाई एक्सिस है, क्योंकि इसके अंदर वॉल्यूम सेम रहता है और प्रेशर P1 से बढ़ के P2 हो जाता है। ठीक है ना।
Third process isothermal process, समझते हैं उसी तरह से। आइसो का मतलब सेम और थर्म एक्चुअली रिप्रेजेंट करता है टेम्परेचर को। तो इन सिंपल वर्ड्स हम कह सकते हैं सेम टेम्परेचर वाला जो प्रोसेस है उसे कहते हैं isothermal process. और बाकी डिफाइन भी बिल्कुल उसी तरीके से करेंगे। एक थर्मोडायनेमिकल प्रोसेस जिसमें temperature of the system constant रखा जाता है, ऐसे प्रोसेस को isothermal process कहते हैं। यानी कुछ भी ऐसा करते हैं कि भाई हीट भी दें और टेम्परेचर भी ना बदले। जैसे मिसाल के तौर पे ये सिलेंडर था, हमने क्या करा, हमने ये रख दिया इसके ऊपर पिस्टन, अंदर फिल कर दिया गैस को, और अब इसको हीट प्रोवाइड करेंगे। ऊपर कुछ प्रेशर रखा हुआ है, P1 कर देते हैं उसको मिसाल के तौर पे। इसको हीट प्रोवाइड करेंगे with the help of hot body. और बस ध्यान क्या रखना है पता है, जब हीट एब्जॉर्ब होगी यहाँ से यहाँ जाएगी तो आपको पता है काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। बस आपने ध्यान ये रखना है कि आपने प्रेशर को रिड्यूस करना है। आपने प्रेशर को रिड्यूस करा तो हॉट बॉडी से हीट को एब्जॉर्ब करके गैस एक्सपेंड हो गई, ठीक है। लेकिन अब आप एक बात सोचोगे कि भाई यहाँ पे टेम्परेचर क्यों नहीं बढ़ा, आखिर ऐसा क्या हुआ यहाँ पे? तो देखो प्रेशर के रिड्यूस करने की वजह से क्या हुआ कि मैंने गैस को अलाउ करा कि जितनी भी हीट वो एब्जॉर्ब कर रही है वो वर्क में कन्वर्ट कर दे। यानी बिल्कुल ऐसा हुआ कि आप खाना खाओ और आपका वजन ना बढ़े। बताओ ऐसा कैसे मुमकिन है कि आप खाना खाओ और आपका वजन भी ना बढ़े? सही है। तो आप यही कहोगे कि यार इसका मतलब एक्सरसाइज करनी चाहिए, ठीक है। एक्सरसाइज क्या है? एक्सरसाइज वर्क डन है। जब आप जितनी कैलोरीज ले रहे हो, खाना खा रहे हो, अगर आप वो सारी की सारी कन्वर्ट कर दोगे, वर्क डन के अंदर कन्वर्ट कर दोगे, तो आप देखोगे आपका वजन नहीं बढ़ेगा। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर हुआ कि हमने गैस को अलाउ करा प्रेशर को रिड्यूस करके कि वो सारी की सारी हीट जो एब्जॉर्ब कर रही है उसको वर्क डन में कन्वर्ट कर दे, और टेम्परेचर सेम रहे। अगर यहाँ का टेम्परेचर टी था तो यहाँ का टेम्परेचर भी टी रहा, टेम्परेचर को हमने चेंज होने नहीं दिया। और प्रेशर मिसाल के तौर पर पहले P1 था तो बाद में प्रेशर को रिड्यूस करके हमने P2 कर दिया, और नतीजे में वॉल्यूम पे क्या फ़र्क पड़ा, पहले वॉल्यूम V1 था, बाद में वॉल्यूम बढ़ के V2 हो गया। बस हमने टेम्परेचर को चेंज होने नहीं दिया। तो आप याद रखिए, अगर आप चाहते हैं कि सिस्टम अपनी इंटरनल एनर्जी को चेंज ना करे, टेम्परेचर को चेंज ना करे, तो या तो आप सिस्टम को कंप्रेस करें, अगर कोल्ड बॉडी पे रखा है उसे आइसोथर्मल कंप्रेशन कहते हैं, या तो अगर हॉट बॉडी पे रखा हुआ है तो आप उसे आइसोथर्मली एक्सपेंड होने का मौका दें, और वो आप कैसे दे सकते हैं, प्रेशर को रिड्यूस करके, ठीक है। तो भाई जितना खाना खा रहे हो उतनी एक्सरसाइज करो तो इंटरनल एनर्जी में इजाफा नहीं होगा, सारी की सारी वर्क डन में कन्वर्ट हो जाएगी। तो चलिए अप्लाई करते हैं according to first law of thermodynamics.
पहले अप्लाई करेंगे, उसके बाद देखेंगे इस प्रोसेस में क्या होगा। First law of thermodynamics के मुताबिक जब भी हीट प्रोवाइड करते हैं किसी सिस्टम को दो हिस्सों में कन्वर्ट होती है, एक तो इंटरनल एनर्जी में इजाफा होता है और दूसरा वर्क डन होता है। इक्वेशन थ्री कर देते हैं इसको। इन दिस प्रोसेस, इस प्रोसेस के अंदर क्या हुआ? इस प्रोसेस में हमें पता है कि इंटरनल एनर्जी में चेंज ज़ीरो आया। हमें कैसे पता है इंटरनल एनर्जी में चेंज ज़ीरो आया? क्योंकि हम बार बार कह रहे हैं हमने टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा तो इंटरनल एनर्जी में चेंज ज़ीरो आ गया। तो फिर क्या बनी अगर इस वैल्यू को इक्वेशन थ्री में पुट करें, पुटिंग इन इक्वेशन थ्री, तो जब भी हीट प्रोवाइड करते हैं कि सिस्टम को इंटरनल एनर्जी ज़ीरो है तो सारी की सारी हीट कन्वर्ट हो जाएगी वर्क डन में। ठीक है, तो क्या जुमला आपके जहन में आना चाहिए अगर आपसे वो बोले हाँ भाई isothermal process में अगर अप्लाई करा फर्स्ट लॉ को तो क्या सीखा? तो हमने ये सीखा कि अगर प्रोसेस आइसोथर्मल होता है तो जितनी भी हीट हम प्रोवाइड करते हैं वो सारी की सारी वर्क डन में कन्वर्ट हो जाती है। ठीक है, in case of isothermal process. Example समझते हैं, आइस का मेल्ट होना। आपको पता है जब आइस मेल्ट होती है तो उसका टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा होता जब तक आइस मेल्ट हो रही होती है। भाई मिसाल के तौर पे आपके पास एक आइस थी, ठीक है, और वो कितने डिग्री पे थी? मिसाल के तौर पे वो थी माइनस फोर डिग्री सेल्सियस पे। आप उसे हीट प्रोवाइड करेंगे, टेम्परेचर चेंज हो जाएगा, माइनस फोर से माइनस थ्री हो जाएगा। फिर आप हीट दोगे माइनस थ्री से माइनस टू हो जाएगा, फिर माइनस वन हो जाएगा। लेकिन याद रखो जैसे ही इसका टेम्परेचर ज़ीरो हो जाता है ना और आप इसे हीट देते रहते हो, अब आप देखोगे तो टेम्परेचर में कोई फ़र्क नहीं आता, लेकिन हाँ ये आहिस्ता आहिस्ता मेल्ट होके वाटर बनना शुरू हो जाती है। तो जब तक ये मुकम्मल तौर पे पानी नहीं बन जाती, जब तक आप देखेंगे तो टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस रहता है। इसका मतलब जब आइस मेल्ट होती है तो उस वक्त टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। इसी तरीके से अगर आप पानी को बॉईल कर रहे हो, कंटेनर के अंदर पानी भरा हुआ है और आप उसने उसको बॉईल करने का काम करा, तो आप क्या देखोगे इसका टेम्परेचर मिसाल के तौर पे थर्टी डिग्री है, हीट बढ़ेगी थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, एटी, नाइन्टी। फिर आप देखेंगे एक टाइम ऐसा आएगा कि बबल्स बनना शुरू हो जाएंगे और टेम्परेचर आ जाएगा हंड्रेड। अब आप जितनी देर भी हीट देते रहोगे तो ये हंड्रेड से एक सौ एक, एक सौ दो नहीं होगा, बल्कि पहले ये जो वाटर है वो बॉयल होता रहेगा। तो जब तक बॉइलिंग होती रहती है जब तक टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, हीट दे रहे हैं फिर भी टेम्परेचर कांस्टेंट है, it means isothermal process. और बड़ी इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन है, जो पॉपकॉर्न पकते हैं, अगर आप पॉपकॉर्न को पकाते हैं, आपने रख दिया माइक्रोवेव के अंदर, तो आप देखेंगे जब तक पॉपकॉर्न बन रहा होता है तो अंदर से उसका टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा होता, ठीक है ना। फिर जब पक जाता है फिर जाहिर सी बात है फिर वो गर्म हो जाएगा, लेकिन जब तक पॉपकॉर्न पक रहा होता है तब तक उसका जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट रहता है। It means it is also an example of isothermal process.
graph देखो कैसा बनना चाहिए। देखो यहाँ पे हमने एक बात सीखी थी कि प्रेशर और वॉल्यूम इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर मैं चाह रहा था कि गैस एक्सपेंड हो जाए तो मुझे प्रेशर को कम करना पड़ रहा था, तो ऐसा कर लेते हैं, प्रोसेस के शुरू के अंदर हमने प्रेशर को ज़्यादा रखा था तो P1 है, तो वॉल्यूम कुछ कम था V1। बाद में आपने देखा प्रेशर जो है वो P1 से कम हो के P2 हो गया था और वॉल्यूम V1 से बढ़ के V2 हो गया। ये P1 की वैल्यू है, ये P2 की वैल्यू है, ठीक है ना। तो graph जो बनेगा वो ऐसा कर्व बनेगा जो हमने कहाँ पढ़ा था, याद है आपको? बॉयल्स लॉ में ऐसा पढ़ा है हमने। तो ये बॉयल्स लॉ ही तो अप्लाई हो रहा है। बॉयल्स लॉ के अंदर वॉल्यूम और प्रेशर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। तो ये जो graph है, मैंने तब भी इसका नाम बताया था, इसको कहते हैं आइसोथर्म कर्व। जो कर्व है बड़ा ही जेंटल कर्व होता है, इसके अंदर जो स्लोप है ना बहुत कम होता है ना बहुत ज़्यादा होता है, एक नॉर्मल सा स्लोप आपको इसके अंदर नज़र आ रहा है। अगर यहाँ से आप एक बॉल को छोड़ दोगे तो आप देखो बड़ा जेंटली वो नीचे आएगी। तो isothermal process का graph एक आइसोथर्मल कर्व होता है और ये काफ़ी जेंटल कर्व होता है, ठीक है, समझ गए ना, जेंटल कर्व होता है। और जो जेंटल नहीं होता वो मैं बताता हूँ एडियाबैटिक के अंदर कि वो कैसा graph होता है, ठीक है। आखिरी प्रोसेस है Adiabatic Process. और इंटरेस्टिंगली पहला था आइसोबार सेम प्रेशर, फिर था आइसोकोर सेम वॉल्यूम, फिर था आइसोथर्म यानी सेम टेम्परेचर, बट अब तो कुछ आइसो है ही नहीं, अब है एडियाबैटिक। ये जो वर्ड है ना एडियाबैटिक, एक्चुअली ये एडियाबैट से निकला है। ग्रीक लैंग्वेज में इसको कहते हैं इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल नहीं है, इम्पॉसिबल, जो पास ना करे, ठीक है। तो एक्चुअली आज के दौर के अंदर हम उसको कहते हैं इंसुलेटर। तो हम ये कह सकते हैं Adiabatic Process का मतलब इंसुलेटर वाला प्रोसेस। इंसुलेटर क्या करता है, हीट को पास नहीं होने देता, तभी वो कहते हैं इम्पॉसिबल, ठीक है। तो अगर डिफाइन करें इसको प्रॉपरली तो ऐसा थर्मोडायनेमिकल प्रोसेस जिसमें ना तो हीट्स अलाउ होती है सिस्टम के अंदर जाने के, ना ही सिस्टम को लीव करने के, यानी कि सिस्टम को रखा जाता है एक इंसुलेटर के ऊपर, ना वो हीट को अंदर जाने देता है ना वो हीट को बाहर आने देता है। ऐसे प्रोसेस को Adiabatic Process कहा जाता है। ये प्रोसेस काफ़ी हद तक आइसोथर्मल से मिलता जुलता है, बट मैं दोनों में डिफरेंस समझाऊंगा अभी। अभी के लिए आप ये याद रख लो, सिस्टम को अगर रखते हैं इंसुलेटर पे, यानी कि ना सिस्टम में हीट जा सकती है ना ही हीट सिस्टम से रिलीज हो सकती है, तो ऐसे प्रोसेस को हम Adiabatic Process कहते हैं। जैसे कि यहाँ देखिए, ये सिलेंडर, सिलेंडर पे रखा पिस्टन, गैस को किया फिल और ऊपर रख दिया कुछ एक्स्ट्रा प्रेशर, और यहाँ पर इसको रखा एक इंसुलेटर, इस मरतबा हॉट बॉडी पे नहीं इंसुलेटर पे रखा है। अब पता है क्या, मैं सिर्फ प्रेशर को कम करूंगा, गैस अपने आप एक्सपेंड हो जाएगी, हालांकि मैं हीट तो दे नहीं रहा। तो एक्चुअली कैसे पॉसिबल है? क्योंकि इस सिस्टम के अंदर कुछ ना कुछ इंटरनल एनर्जी तो मौजूद है। मैं जैसे ही प्रेशर को कम करूंगा तो गैस अपनी इंटरनल एनर्जी की वजह से एक्सपेंड हो जाएगी। तो ये जो प्रोसेस आपने अभी अभी देखा, इंटरनल एनर्जी की वजह से सिस्टम एक्सपेंड हो गया, एक्चुअली ये प्रोसेस है Adiabatic Process. और फिलहाल जो आपने देखा उसे कहेंगे एडियाबैटिक एक्सपेंशन। और ऐसे ही एडियाबैटिक कंप्रेशन भी हो सकता है, बट प्रेशर को बढ़ाना पड़ेगा। हम इसको ही समझ लेते हैं। यहाँ पे प्रेशर मिसाल के तौर पे हमने रखा हुआ था टोटल P1, बाद में जो प्रेशर था वो हो गया P2, वॉल्यूम पहले V1 था, फिर बन गया वॉल्यूम V2। तो इधर भी देखो वही हुआ ना, प्रेशर कम करा वॉल्यूम बढ़ गया। आइसोथर्मल में भी ऐसे ही हुआ था, लेकिन फ़र्क है यहाँ पे टेम्परेचर डिक्रीज हुआ होगा, इंटरनल एनर्जी में फ़र्क आया होगा, क्योंकि गैस एक्सपेंड हुई है तो अपनी इंटरनल एनर्जी के बेसिस पे तो हुई होगी। भाई जैसे मिसाल के तौर पे जब आपने रोज़ा रखा हुआ होता है तो खाना वाना खा तो नहीं रहे होते, लेकिन इसका मतलब क्या है कि काम ही नहीं करोगे? नहीं नहीं, काम कर सकते हैं, काम कर लेते हैं। कौन सी एनर्जी से कर लेते हो? इंटरनल एनर्जी से। समझ में आई बात? तो इंटरनल एनर्जी के ज़रिए सिस्टम ने वर्क कर लिया। अब अगर मैं अप्लाई करता हूँ according to first law of thermodynamics, जब भी हीट प्रोवाइड करते हैं दो हिस्सों में कन्वर्ट होती है, इंटरनल एनर्जी के अंदर इजाफा होता है और सिस्टम वर्क करता है। इक्वेशन 4, इस प्रोसेस के अंदर क्या हुआ? In this process delta Q actually zero के बराबर है, क्योंकि ना हम हीट दे सकते ना हीट रिलीज हो सकती। तो एक्चुअली दो केसेस निकल कर आते हैं। अगर मैं यहाँ पे जीरो पुट करता हूँ ना, zero is equal to delta U plus delta W, तो आगे दो केसेस निकल के आ सकते हैं। ये वैल्यू मैंने इक्वेशन 4 में पुट करी है। या तो मैं कह सकता हूँ कि इंटरनल एनर्जी को नेगेटिव कर लूँ तो मैं बोल दूंगा कि वर्क डन बराबर हो जाएगा माइनस डेल्टा यू के, या फिर चेंज कर लो, ये हो जाएगा डेल्टा यू पॉजिटिव होगा तो नेगेटिव ऑफ डेल्टा डब्ल्यू आ जाएगा। ऐसा मामला होगा। इन दोनों केसेस को पता है हम क्या बोल सकते हैं? यहाँ पर इंटरनल एनर्जी में कमी आई है, इंटरनल एनर्जी क्या हुई है? डिक्रीज हुई है, और सिस्टम ने काम करा है, work done by the system है। तो समझ लो जब सिस्टम काम करता है तो इंटरनल एनर्जी डिक्रीज हो जाती है, जैसे कि अभी आपने देखा प्रेशर को रिड्यूस करने की वजह से। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इंटरनल एनर्जी के अंदर इजाफा हो गया, पॉजिटिव है तो इजाफा हो गया, और ये तब होता है जब सिस्टम पर काम किया जाता है, यानी कि ऑन द सिस्टम होता है। ठीक है, और ये कब कब होता है इसको भी देख लो।
ये जो आपने देखा है पहला वाला, ये होता है जब आइसोथर्मल एक्स, एडियाबैटिक एक्सपेंशन होता है, और ये तब होता है जब एडियाबैटिक कंप्रेशन होता है, क्योंकि ये भी दोनों केसेस में हो सकता है ना, कंप्रेशन में भी एक्सपेंशन में भी। अच्छा जी, कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है adiabatic process? Internal combustion engine जितने भी होते हैं तो उसके अंदर एक स्टेप आता है, वो Adiabatic Process होता है, यानी कि उसमें हम इंसुलेटर इंसुलेटेड कर देते हैं सिलेंडर को, ना ही हीट बाहर जाती है ना ही हीट अंदर जाती है। थर्मस फ्लास्क के अंदर अगर कुछ है तो ना ही हीट अंदर एंटर होगी ना ही हीट बाहर जाएगी, वो भी Adiabatic Process होता है। टायर जब बस्ट होता है तो भी वो Adiabatic Process होता है, अचानक से जो प्रेशर है वो उसमें कमी आ जाती है, गैस रिलीज हो जाती है, तो वो बस्ट हो जाते हैं। अच्छा, मैं आपको कह रहा था कि मैं आपको आइसोथर्मल और एडियाबैटिक का एक फ़र्क बताऊंगा। याद रखिएगा, जो isothermal process होते हैं वो स्लो प्रोसेस होते हैं, और Adiabatic Process की खास बात यह है हमेशा तेज़ प्रोसेस होते हैं। जब टायर पंक्चर होता है और आहिस्ता आहिस्ता हवा निकल रही होती है टायर में से, ठीक है, तो उस वक्त टेम्परेचर सेम रहता है पूरे टायर का, गैस का, आहिस्ता आहिस्ता प्रोसेस हो रहा होता है, आइसोथर्मल होता है। लेकिन जब टायर बर्स्ट होता है तो अचानक से जो टायर है या हवा है वहाँ पे ठंडी हो जाती है, वो इस वजह से क्योंकि वो एडियाबैटिक है, एडियाबैटिक के अंदर इंटरनल एनर्जी कम हो जाती है, कूलिंग इफेक्ट आता है और तेज़ी से हो रहा है। तो दोनों के अंदर ये फ़र्क आप याद रखिएगा। graph इसका देखो ऐसे ही बना है, बिल्कुल ऐसे ही graph आपने तकरीबन देखा था isothermal process का, लेकिन ये जो graph बना है ये थोड़ा सा स्टीपर कर्व है, ये थोड़ा सा स्टीप है। स्टीप का मतलब इसका ढलान ज़्यादा है, इसका स्लोप ज़्यादा है as compare to isothermal process. और ये जो graph है इसको कहते हैं एडियाबैट कर्व, ठीक है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है एडियाबैट कर्व। और बल्कि काम करता हूँ ना, दोनों graph दिखाता हूँ आपको, फिर आप कंपेयर करो। देखो isothermal process काफ़ी जेंटल सा कर्व आ रहा था ना, मैं कह रहा था कि उसका स्लोप बिल्कुल मामूल नॉर्मल सा है, जबकि एडियाबैटिक का अगर आप कर्व देखोगे तो आपको बहुत ज़्यादा स्लोप नज़र आ रहा है। यानी अगर दोनों से आप एक बॉल को रोल कराओगे नीचे की तरफ तो ज़्यादा तेज़ी से बॉल कब नीचे आएगी? ऑब्वियसली एडियाबैटिक में, क्योंकि एडियाबैटिक कर्व जो होता है वो काफ़ी स्टीप है, इसका ढलान ज़्यादा है, और जो आइसोथर्मल है इसका ढलान नॉर्मल है, तो हम कह सकते हैं कि ये जेंटल कर्व है, ठीक है। और चलो एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, मज़ेदारी की। Adiabatic Process की एक और पहचान बताता हूँ। आप अपने हाथ को अपने फेस के आगे लेकर आओ और एक मर्तबा होठों को कम छोटा करके, यानी कम खोल के फूंक मारो, तो ऐसी सूरत में जब आप ब्लो करोगे तो यहां से जब गैस बाहर निकलेगी तो अचानक से उसे जगह मिलेगी, तो वो रैपिडली ठंडी हो जाएगी, यानी कि यहां पर एडियाबैटिक एक्सपेंशन होगा।
और मैंने आपको समझाया एडियाबैटिक एक्सपेंशन की वजह से टेम्परेचर क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, तो वो हवा आपको ठंडी लगेगी। आप मुंह को कम खोल के फूंक मारो हाथ की तरफ, जैसे आप चाय को ठंडा करने के लिए फूंक मारते हो, तो आप देखना आपके मुंह से जो है वो ठंडी हवा निकलेगी। जबकि अगर आप मुंह खोल के फूंक मारते हो, मतलब हवा जैसे गर्मियों के अंदर अपने हाथ को गर्म करने के लिए पूरा मुंह खोल के, अ, सांस लेते हैं, हवा बाहर फेंकते हैं मुंह से, तो उस केस में क्या होगा, क्योंकि प्रेशर के अंदर इतना डिफरेंस नहीं आ रहा, तो प्रेशर डिफरेंस ना आने की वजह से यहाँ पे एडियाबैटिक एक्सपेंशन नहीं होती, बल्कि आइसोथर्मल रहता है, सेम रहता है। तो हमारी बॉडी से निकलने वाली एयर तो एक्चुअली गर्म ही होती है, तो यहाँ पे आके क्योंकि वो ठंडी हो जाती है एडियाबैटिक एक्सपेंशन की वजह से, तो हमारे हाथ पे ठंडी महसूस होती है। बट यहाँ पर जो हमारी बॉडी का टेम्परेचर है उसी के मुताबिक एयर बाहर आती है, तो वो हमारे हाथ पर गर्म लगेगी। इन शॉर्ट, मुंह को कम खोल के फूंक मारोगे तो हवा ठंडी होगी, और अगर मुंह को पूरा खोल के फूंक मारोगे तो हवा आपकी बॉडी के टेम्परेचर के मुताबिक होगी, यानी कि गर्म होगी। ठीक है जी, तो बस अब समरी करते हैं, काफ़ी हो जाएगा। आइसोबैरिक के अंदर प्रेशर सेम रहता है और ऐसी सूरत में हीट दो हिस्सों में कन्वर्ट होती है, इंटरनल एनर्जी और वर्क डन होता है। आइसोकोर में वॉल्यूम सेम रहता है और सारी की सारी हीट इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। आइसोथर्म में टेम्परेचर सेम रहता है और सारी की सारी हीट वर्क डन में कन्वर्ट हो जाती है। एडियाबैट में सिस्टम को इंसुलेटर पे रखते हैं और अगर एक्सपेंशन होता है तो इंटरनल एनर्जी डिक्रीज हो जाती है, अगर कंप्रेशन होता है तो इंटरनल एनर्जी बढ़ जाती है। ठीक है जी, सो ये है आज का हमारा लेक्चर। आई होप समझ में आ गया होगा। कंफ्यूजन की सूरत में आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। That's all for this lecture. अल्लाह हाफिज़।